नमस्कार, हमारे YouTube channel L N B electrical में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं heat shrink tube को किसी वायर के साथ कैसे लगाएं, मतलब heat shrink tube को इंस्टॉल कैसे करें किसी वायर कहीं ज्वाइंट में। यदि आप electrical electronics का कोई भी काम करते हैं तो आपको heat shrink tube लगाने का लगाने की आवश्यकता तो होती ही होगी, लेकिन heat shrink tube को कैसे लगाएं, इसको लगाने का क्या तरीका है, ठीक है, ताकि जिस पर हम लगा रहे हैं वो वायर भी ख़राब ना हो और हमारा heat shrink tube भी, heat shrink tube या स्लीव्स कहते हैं इसे, ठीक है, heat shrink sleeves भी हमारा ख़राब ना हो, एकदम प्रॉपर तरीके से वो इंस्टॉल हो जाए, ठीक है। तो इसे करने का सही तरीका आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं और आ, मैं बताने वाला हूँ कि ये स्लीव्स कितने कितने एम एम के आते हैं, ठीक है, आ, कितने कितने एम एम के आते हैं, किस स्लीव्स को किस प्रकार से heat दिया जाता है, ठीक है। तो इसी वीडियो में चर्चा करेंगे हम। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं एक सावधानी बता देना चाहता हूँ। आप कभी भी heat shrink tube या स्लीव्स को जब लगाएंगे तो आपको तो heat का ज़रूरत होगा ही, तो heat का ज़रूरत होगा और इस प्रोसेस में आप ग्लव्स पहन कर ही करें। ग्लव्स पहनने के बाद ही ये इन स्लीव्सों का heat ट्रीटमेंट, मतलब heat जब आप दीजिएगा, ठीक है, ग्लव्स पहन कर करें। मैं तो अभी ग्लव्स नहीं पहना पहना हूँ, लेकिन आप जब भी करें आपसे अनुरोध है कि ग्लव्स पहन कर ही करें, पूरे सेफ्टी के साथ, ठीक है। नहीं तो आपका हाथ डायरेक्ट स्किन के कांटेक्ट में जब ये heat जब इसमें इससे प्रोड्यूस होता है और जब heat आपका लग जाएगा हाथ में, स्किन में, तो जल सकता है। इसीलिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ग्लव्स पहनकर ही करें और बहुत ही सावधानी से करें, ठीक है। तो देखिए, ये पहले सबसे पहले हम sleeve in heat shrink sleeves के बारे में आपको परिचय देना चाहते हैं। तो देखिए, ये heat shrink tube है, ठीक है, ये tube इस प्रकार से आता है। ये विभिन्न साइज की आती है, दो एम एम की भी आती है, चार एम एम की भी आती है, छः एम एम की भी आती है, दस एम एम की भी आती है, बारह एम एम की भी आती है, ठीक है। तो देखिए, ये जैसा कि है, जैसा कि मैं आपको इसमें दिखा रहा हूँ, देखिए ये कितने, देखिए यहाँ लिखा हुआ, देखिए यहाँ चार पॉइंट जीरो जीरो लिखा हुआ है ना, फोर पॉइंट जीरो जीरो, तो ये चार एम एम की tube है। साइज इनकी क्या में आती है, एम एम में आती है। तो ये चार एम एम की tube है और इसकी जो कलर है ना, ये देखिए, ये रेड कलर की है, ठीक है। और रेड कलर में इसमें देखिए साइज कितना लिखा हुआ है, इसमें देखिए बारह लिखा हुआ, मतलब ये बारह एम एम की heat shrink sleeves है, ठीक है। तो इसका कलर विभिन्न कलरों में आती है, जैसा कि आपको जैसा आपको आवश्यकता है उस कलर का आप ले सकते हैं। और इसका बड़ा रोल आता है, ठीक है, पैकेट में आप यदि कोई दुकान में खुदरा आपको लेना है तो खुदरा भी आप ले सकते हैं, ठीक। तो जैसे रेड कलर का हो गया, ठीक है, ब्लैक कलर का, ठीक है, रेड ब्लैक येलो भी आता है, ठीक है, ब्लू भी आता है, ठीक है, जैसा आपको अच्छा लगे उस कलर का आप ले सकते हैं, ठीक है। तो और आप खुदरा यदि कोई बाज़ार में उपलब्ध हो तो खुदरा भी ले सकते हैं आपकी आवश्यकता के अनुसार। और देखिए ये कितने एम एम की है, ये देख लेता हूँ मैं कितना एम एम का है। ये आपका छः एम एम का, ठीक है, छः एम एम का। जो अलग अलग जैसा आपको जी जिस प्रकार से करना है उस प्रकार से आप कर सकते हैं। वायर जैसे जैसा आपका मोटा पतला हो कर सकते हैं। तो देखिए जैसे इन वायरों में हमने लग्स लगा लिया, लग्स लगाने के बाद इन जॉइंटों पे, ठीक है, इन जॉइंटों में अब हीट सिंक हम tube लगाएंगे। आमतौर पर ब्लैक रेड का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, ठीक है। तो देखिए ये देखिए इस प्रकार से हमने डाल लिया। सबसे पहले heat shrink tube को जब भी आप कहीं लगाएं किसी वायर में, ठीक है, किसी सर्किट के वायर कनेक्शन में, ठीक है, तो उसे सबसे पहले क्या करें, आप उसकी साइज देख लें, इसकी जो जिसमें आप डालेंगे उससे एक दो एम एम बढ़ा लें, एक दो एम एम बढ़ा लें और एक दो एम एम उससे बड़ा साइज कर लें। और इसके अंदर देखिए इस प्रकार से फिर उसकी मार्किंग कर लें कि कितना हमको ज़रूरत है। हमको ज़रूरत है इस यहाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो हमने उसी साइज का काट लिया। सबसे पहले काट लें कैंची से या ब्लेड से, आपकी और आप पर डिपेंड करता है। ब्लेड ये कैंची से काट लें। काटने के बाद इस प्रकार से लगा लें, ठीक है। लगाने के बाद आपको जिस पोजीशन पे सेट करना है, देखिए जैसे हमें यहाँ तक सेट कर लेना है, ठीक है, सेट कर लिया। अब सेट करने के बाद क्या करना है ना, सेट करने के बाद इस पर heat देना है, ठीक है। heat देने से ये सिंक करने लगेगा। देखिए अभी ढीला है ना, इधर उधर हो रहा है। heat देंगे तो ये सिंक कर जाएगा और ये पकड़ लेगा है, ठीक है, और इधर उधर नहीं होगा, तो एक इंसुलेशन हो जाएगा। हाँ, और एक बात मैं बता देना चाहता हूँ, आपके पास इसे करने के लिए हॉट एयर गन होना आवश्यक है। देखिए हॉट एयर गन है ना हमारे पास, ये हॉट एयर गन हमने जो परचेज किया था तीन चार साल पहले हमने परचेज किया था, ये बॉस का है, ठीक है। मॉडल नंबर भी आप देख सकते हैं, G S G five hundred dash दे के टू प्रोफेशनल, ठीक है, बॉस हॉट एयर गन इसका नाम है, ठीक है। और यहाँ आपको जो एयर का फ्लो है ये कम ज़्यादा करने का है ये स्विच, ठीक है। तो ये आप परचेज कर ले सकते हैं यदि आपका heatshrink का काम ज़्यादा है तो, ठीक है। heatshrink करना रहता है आपको तो बहुत ही इजी हो जाएगा ये ले लेने से, ठीक है। तो हमने एक हॉट एयर गन भी ले लिया है और मैंने जैसा कि आपको बताया मार्किंग करके कटिंग करके इसको डाल लेना है, जहां पर आपको सेट करना है सेट कर लेना है। सेट करने के बाद इसमें heat देना है। हाँ, और एक और एक बार मैं बता देना चाहता हूँ, वीडियो की शुरुआत में भी जैसा कि मैंने बताया, इसे करने से पहले ग्लव्स पहन लें, ठीक है, और सावधानी से करें, धीरे धीरे करें क्योंकि जलने का खतरा रहता है, ठीक है। तो हाँ, और एक बात मैं बता देना चाहता हूँ, डायरेक्ट इसमें आग ना दें, नहीं तो इसका इंसुलेशन भी खराब हो जाएगा और आपका वायर भी खराब हो सकता है। डायरेक्ट आग ना दे कि कभी-कभी क्या होता है, कितने कोई क्या करते हैं ना कि डायरेक्ट इसमें आग दे देते हैं, डायरेक्ट आग दे देते हैं, डायरेक्ट फ्लेम दे देते हैं, बहुत ज़्यादा फ्लेम, तब क्या होता है ना, ये खराब हो जाता है, ये heatshrinktube भी आपका खराब हो जाएगा और अंदर का वायर भी खराब हो जाएगा। इसलिए आपको इस प्रकार से heat देना है ताकि आपका अंदर का भी वायर ठीक रहे और ये heatshrinktube का भी इंसुलेशन नष्ट ना हो, ठीक है। तो चलिए हम एक कर कर आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से होता है। तो ये सबको हम साइड कर लेते हैं, नहीं तो इसमें लगेगा गरम गरम हवा तो सब मेरा नष्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सबको पीछे कर लेते हैं। तो देखिए हमने ये सबको करना है इसमें, इसमें इस प्रकार से। अब हम देखिए इसमें heat देंगे, ग्लव्स पहनकर ही करें। देखिए, और heat देने के बाद यहाँ टच ना करें, ठीक है, क्योंकि गर्म रहता है, हाथ जलने का खतरा है, इसीलिए मैंने, मैंने बताया आपको कि ग्लव्स पहन कर करें। देखिए ये एकदम ठंडा हो चुका है, ठीक है, ठंडा हो चुका है, इसलिए ग्लव्स पहनकर ये सब करना चाहिए, ठीक है। तो देखिए ये अपने शेप एंड साइज में आ गया, ठीक है। अब ये आगे पीछे नहीं होगा, ठीक है, एक इंसुलेशन का परत हो गया, अब ये आगे पीछे भी नहीं हो रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से यदि थोड़ा ढीला उला है तो और थोड़ा सा दिखा दे रहे हैं हम। देखिए एकदम ये शेप एंड साइज में आ गया, ठीक है। दूसरी तरफ भी हम इसके, इसका कर ले रहे हैं।
देखिए ये अभी अपना शेप एंड साइज में आ गया है, ठीक है। इस प्रकार से हम मेरा ये वायर हो गया। अब और एक वायर करना है हमको, इसे भी कर लेता हूँ मैं। देखिए ये जैसे ही गर्म इसमें लगेगा, गर्म हवा, इससे गर्म हवा निकल रहा है, ठीक है, जैसे ही लगेगा ये अपना साइज शेप एंड साइज में हो जाएगा और इधर उधर भी नहीं होगा, ठीक है। हाँ, ग्लव्स पहन कर करें, मैं आपको सावधानी पहले बता दिया हूँ और, और एक बार मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि हाथ जलने का खतरा होता है, ठीक है। और बहुत ही सावधानी से करें क्योंकि ये आपकी स्किन पे डायरेक्ट लग जाएगा ना तो हाथ जल सकता है, ठीक है। अब देखिए हमने एक, अब हम ट्रांसफार्मर का जो लीड निकाले हैं, ठीक है। अब लीड के सामने हमको, हम एक हीट श्रिंक ट्यूब लगाएं, हीट श्रिंक ट्यूब लगाएं, ठीक है। इसको हमें इस पोजीशन पे रख लेना है, हमको यहाँ तक करना है, ठीक है। इस पोजीशन पे रख कर हमको हॉट एयर देना है इस पर। तो देखिए जैसे ही मैंने इस पे दिया, देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये अपने शेप एंड साइज में आ चुका। देखिए बाकी सब ऐसा है, ठीक है, लेकिन ये कितना अच्छा शेप एंड साइज में आ जाएगा। और इसके तुरंत लगाने के बाद छुए ना, नहीं तो हाथ जलने का खतरा है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको जैसा मैंने बताया इस वीडियो में उसी तरह प्रॉपर करें, ठीक है। धन्यवाद। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। और, और एक बात मैं बता देना चाहता हूँ आपको, ये एकदम करने का प्रॉपर तरीका है। इस प्रकार से आप कीजिएगा, आपका ट्यूब भी नष्ट नहीं होगा और अंदर का, अंदर में जो आप वायर में लगाएंगे, ठीक है, वो भी नष्ट नहीं होगा। धन्यवाद।